नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक्वेस्टिव की एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ बात करने वाला हूँ। अभी एक नई रिक्रूटमेंट आई है दसवीं और बारहवीं कक्षाओं के लिए यहाँ पे एलडीसी पे, ओके, और एमटीएस की काफ़ी सारी जो नौकरियाँ हैं क्लर्क वगैरह वाली, स्टाफ वाली, ये हमें निकलती हुई दिखाई देती हैं। आज की इस वीडियो में इसी न्यूज़ के बारे में डिस्कस करूंगा कि आखिर कैसे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन दोस्तों स्टार्ट हो जाएगी 22 फरवरी से ही, ओके। और इसके बाद दोस्तों बता दूं कि रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो है 15 मार्च तक। फ़ी पेमेंट की भी लास्ट डेट है दोस्तों 15 मार्च तक। एग्ज़ाम आपका हो सकता है मई में हो जाए। ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें अब तक पता लगती हैं। ओके दोस्तों, अभी आगे चलता हूँ वीडियो में और डिस्कस करते हैं किस किस तरीके से जो रिक्रूटमेंट हैं वो हमें देखने को मिलती हैं। पहली बात दोस्तों ये बता दूं कि ये ना ही केवल ऐसी रिक्रूटमेंट हैं जो कि आप लोग को देखने को मिल रही हैं, पर इनके अलावा भी और सारी भी रिक्रूटमेंट हमें देखने को मिलती हैं। टेंथ और ट्वेल्थ के जो बच्चे हैं वो दोस्तों जो टेंथ वाले हैं वो भर सकते हैं एमटीएस का फॉर्म, ओके। लेवल वन का पे मैट्रिक्स रहने वाला है, 25 साल मैक्सिमम एज बताई जा रही है, एक पोस्ट है, ओके। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लोग भर सकते हैं। 12th pass पे बताऊं दोस्तों आपको तो लोअर डिवीजन क्लर्क वाले हैं, ओके। इसके आगे के लिए जो डिटेल होगी, अगर आप लोग को और ज़्यादा पढ़ना है इसके बारे में तो वो भी आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं पूरी लिंक दे दूंगा। पर इतनी सारी जो वैकेंसीज हैं ये हमें देखने को मिलती हैं विद पे स्केल। आप लोग को अंदाज़ा लग जाएगा कि कितना यहाँ पे आप लोग को जो आप कह सकते हैं आपकी सैलरी होने वाली है। इस तरीके से आप लोग देख लीजिए दोस्तों कि लाइब्रेरियन असिस्टेंट जो है इस पर एक ही निकली है जनरल में, ओके। बैचलर डिग्री लाइब्रेरी में रहनी चाहिए, एक साल का एक्सपीरियंस इस तरीके से। जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट है दोस्तों, 27 साल मैक्सिमम एज है, दो साल का आईटीआई सर्टिफिकेट रहना चाहिए, ओके। ये सभी उनके लिए है जिनका यहाँ पे ग्रेजुएशन के बाद वाली होगी। पर दोस्तों अगर बात करें एलडीसी पे तो 12th pass का व्यक्ति होना चाहिए, उसके साथ साथ उसकी जो टाइपिंग स्पीड है इंग्लिश में वो 35 और हिंदी में 30 होनी ही चाहिए, ये कंपलसरी है, ओके। इस बात को ध्यान रखिएगा। इसमें एसटी पे निकली है एक नौकरी यहाँ पे, ओके, और पे लेवल दो का रहने वाला है, मैक्सिमम एज 27 साल है। इसी तरीके से दोस्तों एमटीएस में भी निकली है, वहाँ पे आपको 10th pass होना बहुत कंपलसरी है। सेम आपको वहाँ पे भी टाइपराइटर के लिए, ओके, मैनुअली स्पीड आनी चाहिए आपकी टाइपराइटर में आपकी 30 वर्ड पर मिनट वाली, और इंग्लिश की स्पीड आपकी आनी चाहिए 30 वर्ड पर मिनट पे, इस हिसाब से आनी चाहिए आपकी 35 इंग्लिश में और 30 हिंदी में, ओके। फिर दोस्तों अलग अलग निकली हैं पर वो अलग अलग आपके हिसाब में है, वहाँ ग्रेजुएशन की कंपलसरी है। तो जो बच्चे अगर ग्रेजुएशन की भी देख रहे हैं तो वो इन Notification को पढ़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं सारी बातें उनको बता दूंगा और सारी जो लिंक्स वगैरह हैं ये भी दे ही दूंगा, ओके। अगर दोस्तों आप लोग को बताऊं यहाँ पे मैं, तो जो आपकी फ़ी होने वाली है एप्लीकेशन की वो 200 रहेगी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए, और जो एस सी एस टी हैं और पी एच उनके लिए सौ रुपये रहने वाली है। ओके, इतनी आपकी रहेगी जो आपकी फ़ी रहने वाली है इसके लिए। कोई भी भर सकता है पूरे देश में से, कहीं से भी, कोई दिक्कत नहीं है उसकी। सिलेक्शन दोस्तों पहले ऑनलाइन एग्जाम होगा, फिर बच्चे शॉर्टलिस्ट करके स्किल टेस्ट देंगे। सिलेबस में दोस्तों आपका इंग्लिश मैथ रीजनिंग जीके आता है। ओके, इससे ज़्यादा कुछ आता नहीं है, काफ़ी आराम से आप लोग इसमें कर सकते हैं। मिनिमम एज दोस्तों अट्ठारह साल होनी चाहिए, मैक्सिमम सत्ताईस तक आप जाएंगे। और जैसे एज रिलैक्सेशन मिला है वो भी आप Notification में अच्छे से पढ़ भी सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है, ये जो आपको लिंक दी हुई है ओके एरियाज वाली, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। दोस्तों ये आपकी जो वैकेंसी निकली है ये निकली है Aryabhatta research institute of observatory science के अंदर। ओके, यहाँ पे आप डायरेक्टली जाके अपने आप को आप कह सकते हैं इसमें जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये भर सकते हैं काफ़ी आसानी से, बिना ही किसी दिक्कत के। ओके दोस्तों, तो यही थी पूरी वीडियो। I hope कि आपको अब समझ में आ गया होगा कि कैसे वैकेंसीज हैं। नीचे सभी लिंक्स दे दूंगा, जो भी आपकी दिक्कत होगी वो आप वहाँ लिंक से पढ़ के दूर कर सकते हैं। ओके, और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.